पिछले तीन दिनों में भारी बारिश होने से सड़कें बंद हो जाने के कारण उत्तरी सिक्किम के लाचेन और लाचुंग क्षेत्र में साठ कॉलेज के विद्यार्थियों समेत चौबीस सौ से अधिक पर्यटक फंसे हुए हैं। अधिकारियों ने शनिवार को यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि जिला प्रशासन ने दो हजार चार सौ चौसठ फंसे हुए पर्यटकों को निकालने के लिए उन्नीस बसों एवं सत्तर छोटे वाहनों को लगाया है। उन्होंने बताया कि अब तक तीन बस और दो अन्य वाहन एक सौ तेईस पर्यटकों को लेकर राज्य की राजधानी गंगटोक के लिए रवाना हुई है। साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के त्वरित प्रतिक्रिया दल, सिक्किम police, G R E F, B R O, I T B P सेना और ट्रैवल एजेंसी एसोसिएशन के कर्मी सिक्किम के कर्मी फंसे हुए यात्रियों को निकालने के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। इस बीच चुंगथांग जाने वाली सड़क कई स्थानों पर बंद है। वर्षा रुक जाने के बाद उसकी मरम्मत का काम शुरू होगा। अधिकारियों ने बताया कि फंसे हुए यात्रियों के बारे में जानकारी हासिल करने के लिए उत्तरी सिक्किम जिला प्रशासन ने हेल्पलाइन नंबर भी शुरू किए हैं।